हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके चैने हेमालेन फिरेंबी जहां आपको मंदिर और हेमालेन ट्रेक्स युड़ी हर तरह की जानकर मिलती है तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आपसे कोड़द्वार में से सिद्धिवली मंदिर की दोस्तों यह मंदिर दूर दूर से लोग द्रसन करने के लिए आते हैं कहते हैं यह बाला जी का मंदिर है और कहते हैं यहां पर एक बाक किसी ने अगर मनत मांग ली तो वो कभी खा लिया यहां से नहीं जाता उसकी मनत जुरूर पूरी होती है तो दोस्तों हम इस मंदिर के बारे में आपको पूर आपको देखने मिल जाएंगी हम दोपर में इसी वेसे भीड का मैं अब भूत दिखाई जैती है आपको देखें देखें यह देखें अपर जाएंगे तो आपको दुरसन कराते हैं मंदिर के ऊपर चलते हैं इससा में हम दुपेर में मंदिर नहीं रहती हैं इतनी मंदिर पर सामको समय जाते रहती कि बहुत कमी लोग दिखाए देंगे मंदुर मंदिर पर पहाल की जड़ में इस्तित जो टीला होता उसी पर इस्तित यह मंदिर इसी के फिर को जश्ट पीछे नदी जा रही है उस नदी का नाम तो मुझे पता नहीं है अगर आपको पता हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कुन से नदी है राइट में जाएंगे तो ही दोस्तो यह मंदिर भोहती सुंदर है आपको अगर इस प कि वर इन चुणζार सुन्दर मंदिर है पार पीछ पीछे पीछे पार्क बशार ब्रावा की पीछे आपको सीदु हम जाएंगे तो से मंदिर आता है मैं बताया है को देल सीलिघान के आपको आगे भी सिर्णी हैं इस सीदे जाएंगे पूरा मंदीर बटाखका आपको मिल जाएगा इस सीदे मंदीर का पूरा एक कोलिडॉर है उपर जागे उसी में मंदीर जागे इस मंदीर से आपको देखेगों अब अब कोर्ट दौार कना दिखा देखा आपको में भी फुरा दिखाओंगा मंदीर के वी कितनी हर्या लिए देखे सामने यह देखे नीचे नदी बह रही है दी तो मुझे पता नहीं अगर आपको पता तो कमेंट सक्षे नो पता सकते हैं कौन से नदी है नीचे यह लोग बैठे हैं क्योंकि अभी समय मंदे खुला नहीं मंदे तीन बजे खुलेगा तो लोग थोड जाएगा जब दर्सन करेंगे यह देखे सामने कोट द्वार पूरा पीछे को अपूरा ओड़ा कर नजारा दिखाएदेगा अभी मैं आपको दिखाऊंगा पूरा कोट द्वार अब ही मंदिर बांद है जब तीन बाजे तीन बज जाएंगे कुछ दो चार मिनट के वाद तीन पर जाएंगे पूरा आपको मंदिर दिखाऊंगा, पूरा मैं, आपको भगवान जी की दर्सन कराऊंगा, बाला जी के, यह देखें पर्दा लगा है, पंदा जी बेठें है, अगरें इसाइड में, यह देखें, पीछे पार्क बना हुआ आगे, साइड में, इसका, यह मंदिर जादे उचाई पर नहीं, मैंने बताया ना, आपको यह पहाड की बिल्कुछ जड़ में से टीला है, उसी पर मंदिर यह बना हुआ है, इस सामने देखें, आपको पूरा व्यू दिखाएंगे, तो पूरा आपको, हम मोंसून में आए, इसी वेसे यहां पर हर्याली जादे नजर आ रही है, आपको पहाड़ों पर, इस सामने मोंसून में आने का बहुत अच्छा है, आपको हर्याली दिखाएंगे, पहाड़ों पर, यह फायदा होता मोंसून में आने का, यह पीछे को देखिए, यहां पर आप यह देखिए, जुन्दरी बान रही है, जो आपको यहां पर खालियात कभी नहीं आता, उसके मुहनत पूरी हो जाती है, यह आपको पीछे से दिखा रहे हैं मंदर आपको, तो आपको एक बार जो यहां पर आना चाहिए, यह कितना अच्छा देए, पूरा व्यू गिरिन गिरिन दिखाए दे रहा है, पूछे पीछे अब मंदर बंदे तो इस चक्कर में हमने सोचा तो कि थोड़े वीडियो वगरा शूट कर लेते हैं, थोड़े फीड़ी भी नहीं है समय, लोग बेटे हैं अभी जो भक्त लोग आये, देखिए लोग आने चालू कर देए, यह तीन बजने वाले हैं, लोग आने चालू कर पूरा लेंस डाउन को रोड जाता है, आपको लेंस डाउन, टार केस, महादेव, मंदर खुल चुका है, मंदर के आपको दर्सन कराते हैं, चलिए, बहुत सुंदर मंदिर है, आपको बिल्कुल यहां पर आने चाहिए एक बार, बहुत अच्छी वबस्ता है आपको, बहु के सामने देखिए, बाला जी भाबान जी, यह कोट द्वार देखिए, आपको साथ कैमरे में नजरने आ रहा हूँ, लेकिन अब बहुत अच्छा भी है, कोट द्वार का फिचे, यह देखिए, सामने बाला जी मंदिर है, सामने बाला जी मंदिर खुल गाया है, अब सामके सामने बढ़ते हैं, मंदिर भात लोग आते हैं, तो अब यहां पर आपको गैदरिंग जायता है, आपको सामके सामने, मैं आपको दिखाता हूँ, भावाँ जी दिखाता हूँ, आपको, आजी जूम करके देखिए, यह देखिए, जे बाला जी की चे, यह सामती है, बाला जी भावाँ जी है, पर आपको एंगे, यह देखिए, किज कुछ सुन्दा दिखाए दे रहे हैं, यहां पर फोती खुछने के लिए, आपको कुछने के लिए मनना नहीं है, फोती खूछने के लिए है, हमने बहुत खूछने के लिए, पर आके हूं कि देखिए हैं कि साइड में आपको ये क्रते हैं आपको अगर बत्ती बगरा लगा सकते हैं आपर ये लोग लगा रहे हैं वेगा नहीं को मंदिंचे भी दिखा का आता हूं आपको फिस रमानि record साइड से देखिए बहुत सुंदर मंदिर है आपको यहां पर आना चाहिए गवाल देखिए यह अगर बत्ती लगा रहे हैं लोग कि पीछे से सब्साइड से राते होता है यह फिर दिवे रही नदी दो मुझे पता नहीं है मैं आपको पहली बता यह—— काफी बड़ा मंदिर है काफी बड़ा आपको बहुत उच्स Тем factor में दएखने मिल जाएगा यह दिदेखिये है अको परिकर्म करने ताप परिक्रम करें तो इससम्मर यूद्ध पानी कम है यह दे लोग का परिकर्म करवे रहे हैं कि साइड से देहिए बहुत सुन्दर मंदिर है आको जूर यहांप आना चाहिए कुछ आप जिंधी में के डσεके संसरे आप है है अगर आप दिल्ल बगरह से रहते हैं तो आपको विल्कल वंड़े में वहां पर चूट कर सकते हैं। तो पों मीछी जा रहे हैं दूसर दूसरा मने दिखाएंगे आपको निचे कर दीड Państwo कि अ यहां भी आप पढ़सा चटा सकते हैं हमने यह पढ़सा चटाया है ये गिरीन कितना सुन्दर लग रादेखने हम अन्दर चलते हैं यहां भी मंदिर है यहां भोले नाज जी बैठे हैं हमारे बाबाजी बेठे हैं धिए आपस इनन्दी महराज होगा है आपको यहां पर जल की सुझाइभ मिल जाएगी आपको यहां पर किकते हैं लोटे रखे रहते हैं आप यहां पर जल भरके आप नल से आप चड़ा सकते हैं बहुत सुन धर बहुत मन मोखद्रस देखेंगे तब कर दिखी कान में कहते हैं नंदी माराज जी को कुछ कर दिया एक भार तो बिभर की तुन में जूरूब अधिक्य पूरी पूरी होती आंगए होता है यसा मनत है यह आखिए जल चञप pillarese आ यह देखिए देखिए कितने चिछु विदार यहां से चलाएंगे आपको सिदे भोलेना जी पे जाएगा बहुत अच्छा मंदीर है आप जागों यहां प्याना चाहिए प्राचीन पेड़ा बहुत पुराना पेड़ा यहां कियाते हैं आपको जाके अभी आपको जाके अभी खराते हैं हिलो जी मैंने भी जल जड़ा दिया है हम भी आगे चलते हैं दो चलिए और दूसरे टुकर आते हैं मदिर पर इसामें देखिए बहुत प्रानव ब्रक्च का पेड़ा हैं बहुत प्रानव रच्छे हैं कहते हैं कई चाल पुराना है आपको सनी देप जी कई मंदिर यहां पर यह देखिए बहुत सुन्दर लएगा आपको जरू यहां प्रान चाहिए मैं पहली बताया था बहुत सुन्दर बहुत सुन्दर दर्स से यहां से देखने के लिए यह सनी देप जी का देखिए पीपल का प्रच्छे सनीवार के दिन यहां पर भी बहुत भी लगती है कि सनीवार के दिन यहां पर लोग आपने यहां पर दिये जलाने वगर आते हैं आपर दिये जलाने के लिए सनीवार के दिन यह देखिए बहुत सुन्दर रहे अगर आप ताइम से आएंगे तो आपको यहां पर भगवान जी का भंडारा भी खाने मिलेगा आपको दुपैर से पहले आयाते हैं तो आपको भंडारा खाने मिल जाएगा यहां पर यहां जोगी रोड डेली चलता है तो दोस्तो मेरे दुबारा बताएगे जानकारी अगर आपको अच्छे लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें धन्या